इस दिन को भारत में राश्ट्री खेल दिवस के रूप में मनाया जा था। इस दिन भारते खिलाडियों को खेलों में विशेश योगदान देनी के लिए राश्टे खेल पुरुसकारों से सम्मानित किया जाता है। 1945 में ब्रिटिश ने हॉंग कॉंग को जपान से मुक्त कराया था। हॉंग कॉंग एक वैश्विक महानगर और अंतरास्टे वित्य केंद्र होने के साथ एक उच्छ विक्सित पूर्जिवादी अर्थवे वस्ता है। 70 लाख लोगों की अबादी और 407 वर्ग मिल जमीन के साथ हॉंग कॉंग दुनिया के सबसे घनी अबादी वाले इलाकों में से एक है। 1946 में ब्रिटैन की दो हमशकल जुड़वा भेनों के सो साल पूरे होने पर महारानी ने उन्हें संदेश भेज कर बधाई दी थी। 2005 में New Orleans में तेज हवा और बरसात के साथ तुफान आया जिसमें कुछ इलाकों में पानी की लहरे 6 फुट उपर उठ रही थी। तुफान इतना तेज था कि एक पूरा स्टेडियम इसमें भेग गया जिसकी छट पर लोगों ने पनाले रखी थी। झाले जिस तुफान तुफान आया जिसकी छिसमें भी कि एक पर जचित करेंगे जिसल्पर स्टेडियम इसर्पर उड़िए करेंगे जिसकी हिए यसर्पर जॉर झाले करेंगा।